दोस्तों बीएसएनएल का जो 4G launch है ना, अगर वो हो जाते हैं तो यहाँ पर वोडाफोन आइडिया कंपनी का खेल खत्म हो जाएंगे। वोडाफोन आइडिया कंपनी को मेनली गवर्नमेंट की तरफ से जिंदा रखा गया है क्योंकि भारत के अंदर डुओपोली ना क्रिएट हो। अभी एक चीज़ आपने सोचा कि वोडाफोन आइडिया कंपनी जिनके पास ऑलमोस्ट चार साल का एक्सटेंशन था कि आने वाले चार साल तक वो अगर चाहे अपनी कंपनी को गवर्नमेंट को ना बेचना तो वो इजीली ना बेच सकते थे। अचानक क्या कुछ हो गया कि वोडाफोन आइडिया के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ये डिसीजन लिया कि वो अपने कंपनी के 35.8 परसेंट का स्टेक गवर्नमेंट को दे देंगे, मतलब मेजोरिटी स्टेक होल्डर्स यहाँ पर गवर्नमेंट हो जाएंगे। क्या कुछ चीज़ हो गया, इसके पीछे का जो कहानी है ना, ये बहुत ही बड़ा कहानी है। और अगर बीएसएनएल अपने 4G service को लेकर आ जाते हैं ना तो वोडाफोन आइडिया के खेल बिल्कुल खत्म होने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसके बारे में पूरा डिटेल्स जो है इस वीडियो के अंदर जान लेते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, हमारे और आपके चैनल Tech Scan पर मेनली एक ब्रांड न्यू Iphone 12 का गिवअवे चल रहा है। अगर आपने गिवअवे के अंदर अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक आपको गिवअवे वाले वीडियो का लिंक मिल जाएंगे, उस वीडियो को देखो, गिवअवे के अंदर पार्टिसिपेट करो और आपको मिल सकता है एक ब्रांड न्यू Iphone 12। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों जो ग्राउंड रियलिटी है ना वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है जो आप यहाँ पर सोच रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप 2021 के मिली सितंबर महीने के अंदर चले जाइए, तब क्या हुआ था। तब वोडाफोन आइडिया के फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी ज़्यादा खराब था और इनके मेनली दो प्रोमोटर्स थे, एक है आदित्य बिरला ग्रुप और एक है वोडाफोन लिमिटेड। अभी आदित्य बिरला ग्रुप के जो कुमार मंगलम बिरला है उनकी तरफ से डायरेक्टली बता दिया गया, गया था कि अपने हिस्से का जो भी स्टेक है, मतलब वीआई कंपनी के अंदर जो भी स्टेक है वो गवर्नमेंट को वो डायरेक्टली बेचना चाहते हैं। सिमिलरली वोडाफोन कंपनी की तरफ से भी बताया गया कि वो अपने मेजोरिटी स्टेक को मेनली गवर्नमेंट को बेचना चाहते हैं। अचानक क्या हो गया कि भाई ये कंपनी जो इनके प्रोमोटर्स है ये अपने हिस्से का स्टेक गवर्नमेंट को बेचना चाहते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट ने ये सोचा कि अगर इस टाइम वोडाफोन आइडिया कंपनी भारत के अंदर बंद हो जाते हैं तो भारत के अंदर डुओपोली स्टार्ट हो सकते हैं। एयरटेल और रिलायंस जो ये दो कंपनी डुओपोली कर सकते हैं, मतलब जो प्लान्स का प्राइस तब से उससे दुगना कर सकते हैं या उससे भी ज़्यादा कर सकते हैं और कस्टमर को वो प्राइस पे करके उनके प्लान्स जो वो खरीदना होगा, और ये काफ़ी ज़्यादा बुरा होता आप हम जैसे नॉर्मल कस्टमर्स के लिए। तो गवर्नमेंट ने ये सोचा कि भाई देखो अभी के टाइम के अंदर टेलीकॉम सेक्टर का कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, अभी किसी भी कंपनी को बंद नहीं करते, कुछ आ, मौका यहाँ पर दिया जाता है हर एक टेलीकॉम कंपनी को। तो इसीलिए टेलीकॉम सेक्टर के लिए रिवाइवल पैकेज का घोषणा किया गया, जहां पर जो भी एग्जिस्टिंग ड्यूज़ है वो आने वाले चार साल के लिए मॉरिटोरियम दिया गया, मतलब किसी भी तरीके का ड्यूज़ जो आने वाले चार साल तक नहीं देना होगा। उसके बाद जो प्रोसीजर है वो उसे और भी ज़्यादा ईजी कर दिया, हंड्रेड परसेंट एफ डी I का बंदोबस्त जो यहाँ पर कर दिया गया, जो स्पेक्ट्रम है वो आपस में वो शेयर कर सकते हैं, इसका भी जो सुविधा है वो यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से दे दिया गया। काफ़ी बढ़िया रिवाइवल पैकेज यहाँ पर दिया गया। लेकिन BSNL 4G अभी तक भारत के अंदर लॉन्च नहीं हुआ है। गवर्नमेंट वोडाफोन आइडिया कंपनी को क्यों बचा रहा था, एक बार आप सोच के देखिए कि क्यों गवर्नमेंट वोडाफोन आइडिया कंपनी को बचा रहा था, ताकि भारत के अंदर डुओपोली स्टार्ट ना हो, मेनली दो टेलीकॉम कंपनी जो 4G service provide करते हैं वो ना रहे। बीएसएनएल गवर्नमेंट कंपनी है लेकिन बीएसएनएल का 4G service available नहीं है, तो मैक्सिमम जो कस्टमर्स है वो एयरटेल और रिलायंस जो के पास है। वोडाफोन आइडिया कंपनी के अंदर भी एक अच्छे खासा सब्सक्राइबर बेस है, लेकिन वोडाफोन आइडिया कंपनी एक काफ़ी ज़्यादा कर्जे वाला कंपनी है, मतलब एक ह्यूज अमाउंट ऑफ कर्जा है वोडाफोन आइडिया कंपनी के ऊपर और हर क्वार्टर के अंदर कंपनी कंटिन्यूअसली लॉस करते हुए जा रहे हैं। तो वैसे एक टाइम के अंदर अगर बीएसएनएल अपने 4G सर्विस को लॉन्च कर देते हैं, एक huge amount of subscriber BSNL पर एक्वायर कर लेंगे और मैक्सिमम जो सब्सक्राइबर वोडाफोन आइडिया कंपनी के अंदर है वो बीएसएनएल के अंदर शिफ्ट हो जाएंगे। तो इस टाइम आप एक बार सोच कर देखिए कि वीआई कंपनी फ्यूचर में क्या कुछ चीज़ करने वाले हैं। वोडाफोन आइडिया से अगर सब्सक्राइबर बीएसएनएल के अंदर शिफ्ट होने लगे तो कंपनी का हाल और भी ज़्यादा खराब हो जाएंगे। ऐसे एक टाइम के अंदर सबसे ज़्यादा मुश्किल पर आ जाएंगे वीआई कंपनी। तो वीआई के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ये पहले ही सोचा है कि अगर बीएसएनएल अपने 4G सर्विस को भाई लॉन्च कर देते तो हमारा जो काम है वो तमाम हो जाएंगे। तो इसी कारण से जल्दी जल्दी एक ह्यूज अमाउंट ऑफ स्टेक जो वो गवर्नमेंट को दे दिया। अगर वोडाफोन आइडिया कंपनी के अंदर लॉस भी होते तो उसका भागीदार जो वो गवर्नमेंट भी होंगे। उल्टा अगर बीएसएनएल अपने 4G सर्विस को लॉन्च कर देते हैं तो डेफिनेटली बीएसएनएल कंपनी काफ़ी आगे चले आएंगे। हो सकते हैं कि आने वाले कुछ साल के अंदर बीएसएनएल नंबर वन कंपनी भी बन जाए, क्योंकि कस्टमर का एक अलग सा भरोसा है बीएसएनएल के ऊपर और जिस तरीके का प्लान्स बीएसएनएल यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं ना, काफ़ी बढ़िया प्लान प्रोवाइड करते हैं। तो वोडाफोन आइडिया पहले से ही एक सेफ गेम खेल लिया कि भाई देखो हमारे कंपनी का एक ह्यूज अमाउंट गवर्नमेंट को दे दो, अगर कंपनी लॉस करते हैं तो कोई गवर्नमेंट का भी लॉस हो जाएंगे। क्योंकि देखिए एक बार अगर वोडाफोन आइडिया कंपनी बंद हो जाते हैं तो किसका क्या मतलब क्या बिगड़ने वाले हैं। जो प्राइवेट प्रोमोटर्स है मतलब आदित्य बिरला ग्रुप या वोडाफोन ग्रुप, उनका एक ह्यूज अमाउंट ऑफ घाटा होंगे, कंपनी बैंकक्रप्ट होंगे, कंपनी के जो भी एसेट्स है वो बेचकर गवर्नमेंट अपने हिस्से का पैसे यहाँ पर से निकाल लेंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएंगे। क्यों एक प्राइवेट कंपनी के बचाने के चक्कर में गवर्नमेंट यहाँ पर पड़ रहा है? तो इसके पीछे का मेन जो कारण था कि भारत के अंदर डुओपोली ना स्टार्ट हो। लेकिन बीएसएनएल अगर अपने 4G सर्विस को लेकर आ जाते हैं तो डुओपोली यहाँ पर नहीं होने वाला है, क्योंकि बीएसएनएल कंपनी भी रहने वाले हैं, तो तीन कंपनी यहाँ पर रहने वाले हैं। तो ऐसे टाइम के अंदर वोडाफोन आइडिया के कंडीशन और भी ज़्यादा खराब हो जाएंगे अगर बीएसएनएल अपने 4G सर्विस को लॉन्च करे। अभी देखते हैं बीएसएनएल कब अपने 4G सर्विस को लॉन्च करते हैं। मेनली अगस्त सितंबर के अंदर तो लॉन्च हो जाना चाहिए, जो टीसीएस के साथ पार्टनरशिप करके बीएसएनएल यहाँ पर अपने 4G सर्विस को लॉन्च करने वाला था। अभी लॉन्च करने के बाद ही हमें पूरा जो सिनेरियो है वो पता चल पाएंगे कि आने वाले टाइम के अंदर किस तरीके से वीआई कंपनी एग्जिस्ट यहाँ पर कर पाएंगे। लेकिन अगर वीआई कंपनी बंद भी हो जाते हैं तो गवर्नमेंट कंपनी होने के नाते कुछ टाइम आपको ज़रूर मिलेंगे वीआई कंपनी से किसी दूसरे कंपनी के अंदर पुट आउट करने के लिए। तो इसके बारे में आपको क्या लगते हैं, डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।